प्यारे बच्चों, नमस्कार। अब हम अपना हिंदी विषय शुरू कर रहे हैं बेटा। जैसा कि आपको पता है बेटा कि मानसून ब्रेक से पहले हमने अपनी भाषा माधुरी किताब में से पाठ नंबर आठ, जादूगर का जादू, इस पाठ को पढ़ने का अभ्यास किया था। आज हम इसी लेसन के पीछे, इसी पाठ के पीछे आपका जो अभ्यास कार्य दिया हुआ है उसको करेंगे। तो चलिए देखते हैं। ये अभ्यास कार्य है बेटा आपका पेज नंबर 18 पर। देखिए, सबसे पहले आपका हेडिंग है मौखिक उत्तर दीजिए। मौखिक का मतलब अब आपको बेटा अच्छे से पता चल गया होगा कि मौखिक का मतलब होता है बोलकर उत्तर देना। मतलब कि आपने इन प्रश्नों के या फिर इनके उत्तर आपने अपनी कॉपी पर नोट नहीं करने, आपने जस्ट इन प्रश्नों को सुनना है और फिर बोलकर आपने इनके उत्तर देने हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। आज कौन आया? आज कौन आया? कौन आया था बेटा आज? जादूगर। जादूगर ने क्या शुरू किया? जादू। फूलदान से क्या निकलकर उड़ा? कबूतर। पीले रुमाल से कौन कूदा? चूहा। जादूगर ने क्या बोलकर जादू दिखाया? हमने पाठ में पढ़ा था ना बेटा, जब भी जादूगर जादू करता था उससे पहले वो एक मंत्र बोलता था। कौन सा मंत्र था तो वो? आबरा का डाबरा। तो इसका उत्तर क्या आएगा? आबरा का डाबरा। ठीक है बेटा, अब इसका अगला हेडिंग देखिए। पाठ के आधार पर सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे कीजिए। नीचे देखिए बेटा, वाक्य दिए हुए हैं लेकिन बीच में से इनके कुछ स्थान खाली हैं। हमने इन्हीं खाली स्थान को पूरा करना है। यहाँ साइड में इसके बेटा आपको दो दो शब्द दिए हुए हैं, इनमें से एक शब्द ठीक है और एक गलत है। जो ठीक है उस शब्द को हम यहाँ पर भर देंगे। ओके, देखिए नंबर क पर, वह लाल डैश पहनकर आया। हमने पाठ पढ़ा था ना बेटा, उसमें जादूगर ने लाल रंग का क्या पहना हुआ था? बताइए, कमीज या फिर जूता? तो जादूगर ने लाल रंग का जूता पहना हुआ था। तो आप इन दोनों में से इस शब्द के ऊपर करेंगे टिक और फिर इस शब्द को आप यहाँ पर भर देंगे। इसमें देखिए बेटा, आपने जो लाइन लगी हुई है उसमें आपने इस शब्द को लाइन के नीचे लिखना है। ठीक है बेटा, जो हम इंग्लिश के वर्ड्स होते हैं बेटा वो हम लिखते हैं डैश के ऊपर, उनको टच करवा के, लेकिन हिंदी के शब्द हम लिखते हैं लाइन के नीचे। ठीक है बेटा, अगला देखिए, डैश निकल कर उड़ा, कबूतर या चूहा? तो इसका क्या आएगा बेटा ठीक आंसर? कबूतर, क्योंकि कबूतर निकल कर उड़ा था ना, चूहा तो उड़ नहीं सकता। ठीक है, तो इसका आंसर क्या आएगा? कबूतर। अब आप इस शब्द को यहाँ पर भर देंगे। चूहा डैश बाईं तरफ भागा, निकलकर कूद कर। इसका उत्तर क्या आएगा? कूद कर। आप इस शब्द के ऊपर टिक करेंगे और इसको वहां पर भर देंगे। कमाल का डैश दिखाकर चला गया, चाकू या जादू? अब बताइए आप, उस जादूगर ने कमाल का क्या दिखाया था? जादू। तो हम इसके ऊपर टिक करके इसको भर देंगे। ओके, अगला हेडिंग देखिए, पाठ में आए बड़ा ऊ मात्रा के शब्दों पर घेरा लगाइए। अब आप इन सभी शब्दों को बेटा अच्छे से पढ़ेंगे और इनमें से आपने ढूंढना है कि बड़ा ऊ की मात्रा कहाँ पर है। जिस शब्द के अंदर बड़ा ऊ की मात्रा आएगी उस पर आप क्या लगा देंगे? घेरा। घेरा मतलब सर्कल। देखिए एक मैं आपको करके बताती हूँ। रू मा ल। अब इस रुमाल में बेटा जो ऊ की मात्रा है र को, वो कौन सी है? छोटा ऊ। लेकिन हमें तो बड़ा ऊ चाहिए, तो हम इस शब्द के ऊपर सर्कल नहीं लगाएँगे। आगे देखिए, कबूतर। अब इसमें ब को जो बड़ा ऊ उसमें क्या है? बड़ा ऊ की मात्रा, तो हम इस शब्द के ऊपर क्या लगा देंगे? घेरा लगा देंगे। ओके, इसी तरह बाकी शब्दों को पढ़कर आपने उनमें से ढूंढना है कि बड़ा ऊ की मात्रा कहाँ पर है। ठीक है, आगे हेडिंग नंबर चार, अगर आप एक दिन के लिए जादूगर बन जाएँ तो बताइए आबरा का डाबरा कहकर आप किस किस चीज को बदल देंगे? हाँ जी बेटा, ये आपकी आपके खुद से सोचने के लिए बेटा कि अगर आपको एक दिन जादूगर बनने का मौका मिल जाए तो आप अपना ये मंत्र बोलकर कि आबरा का डाबरा बोलकर आप किस चीज को बदलना चाहेंगे। जैसे कि जादूगर ने जादू किया, उसने क्या कुछ बदल दिया, उसने कबूतर निकाल दिया, रुमाल में से चूहा निकाल दिया, है ना, कितना अच्छा उसने जादू दिखाया। अब अगर आप जादूगर होते तो फिर आप क्या करते, किस किस चीज को आप बदल देते, वो आपने बताना है। ओके, ये जस्ट बेटा आपके सोचने के लिए और आपके बोलकर बताने के लिए, इसको भी आपने अपनी कॉपी पर नोट नहीं करना। ओके, आगे देखिए, ऊ मात्रा के और नए शब्द। अब नीचे बेटा ऊ मात्रा के कुछ और शब्द दिए हुए हैं, इसमें से कुछ शब्द जो हमारे पाठ में भी आए थे, लेकिन कुछ इसमें नए शब्द भी हैं। तो अब आपने इन शब्दों को भी पढ़ने का अभ्यास करना है ताकि आपको ऊ मात्रा के कुछ और नए शब्द पढ़ने के लिए मिल जाए और इन कुछ शब्दों को आपने बार बार बोलकर भी देखना है। ठीक है बेटा, तो ये था आज आपका हिंदी का काम बेटा कि आपने अपनी भाषा माधुरी किताब पर पाठ ये पेज नंबर 18 को पूरा करना है, प्रश्नों के उत्तर बोल बोल कर बताने हैं, खाली स्थान पूरे करने हैं, इसमें से ऊ मात्रा के शब्दों को ढूंढना है और इन मात्रा को आपने पढ़कर देखना है। और ये ये था आपका नंबर चार वाला हेडिंग, उसका आपने मुझे बोलकर बताना है कि अगर आप जादूगर बन जाएँ तो आप क्या करेंगे। ये आप मुझे व्हाट्सएप के ऊपर सेंड कर सकते हैं बेटा। पहले आपने अच्छे से सोचना है कि अगर आप जादूगर होते तो आप क्या करते, ठीक है। तो फिर आपने अपना आबरा का डाबरा मंत्र बोलकर जो भी चीज आप बदलना चाहते हैं उसको बदलने के बारे में आपने बोलकर बताना है और फिर मुझे उसकी वीडियो बनाकर आपने व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड करनी है। ठीक है बेटा, सो now bye.